BlackCat एजुकेशन defence की परीक्षाओं की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म, जहां आपको मिलता है हमारे सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों द्वारा एक सही मार्गदर्शन, जो आपको defence से संबंधित परीक्षा जैसे कि army, air force, navy, police और अन्य कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं के लिए प्रशिक्षित करता है।
हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज की क्लास में गाइस हम वैदिक काल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। वैदिक काल, देखो प्रीवियस क्लासेस में हमने सिंधु सभ्यता डिस्कस करी थी। सिंधु सभ्यता जो कि हमारे देश की क्या है, पहली नगरीय सभ्यता है, अर्बन सिविलाइजेशन है। तो थोड़ा सा कंपैरिजन करते हुए चले, देखो सिंधु सभ्यता क्या बताई थी मैंने, नगरीय सभ्यता, और ये क्या है, ये ग्रामीण सभ्यता है, ठीक है। दूसरा क्या, सिंधु सभ्यता मातृ सत्तात्मक सभ्यता थी और ये जो है ये पितृ सत्तात्मक सभ्यता है, ठीक है। सिंधु सभ्यता में मातृ देवी की मूर्ति हमें ज्यादा मिली है, तो सिंधु सभ्यता का समाज जो है वो मातृ सत्तात्मक था और ये समाज जो है पितृ सत्तात्मक है। अच्छा, अब एक क्वेश्चन यहाँ पर उठता है कि जो सिंधु सभ्यता है, सिंधु सभ्यता का डेक्लाइन हमने देख लिया था 1750 में, भाई यही तो हमने देखा था 2300 बीसी से लेके 1750 तक, ठीक है। और ये जो सभ्यता स्टार्ट होती है ना, ये 1500 से स्टार्ट होती है। तो अब मेन क्वेश्चन ये उठता है कि यहाँ का जो बीच का 250 साल का जो समय है उसमें क्या हुआ होगा। तो देखिए कई लोगों के अलग-अलग इस सभ्यता को लेकर के अलग-अलग यहाँ पर सबके मत हैं, अलग-अलग मत। अब जैसे कुछ लोग तो ये बोलते हैं कि धीरे-धीरे सिंधु सभ्यता ही आगे चलकर वैदिक सभ्यता में कन्वर्ट हुई है। भाई धीरे-धीरे सिंधु सभ्यता का पतन हुआ और उन्हीं लोगों ने आगे चलकर वैदिक सभ्यता को विकसित किया है। अब पतन को, डेक्लाइन को लेकर भी, सिंधु सभ्यता के डेक्लाइन को लेकर भी बहुत सारे मत हैं। अब क्या-क्या मत हैं, अब देखो कई लोग बोलते हैं कि बाढ़ के द्वारा या किसी प्राकृतिक आपदा के द्वारा यहाँ पूरी की पूरी सभ्यता का विनाश हो गया। तो एक क्वेश्चन हम सबके मन में उठकर आता है, मोहनजोदड़ो पढ़ा था, पढ़ा था ना, क्या देखा था, 7 बार बाढ़ के द्वारा, अ, उसका विनाश हुआ है और सातों बार वो बाढ़ के द्वारा दोबारा बसा है। तो गाइस जब 7 बार ब-, उजड़ने के बाद वो बस सकता है तो क्या 8वीं बार उजड़ने के बाद नहीं बस सकता? 8वीं बार भी तो बसा जा सकता है।
तो फिर क्यों नहीं हुआ? उसके अलावा कुछ लोग ये बोलते हैं कि हो सकता है किसी विदेशी यहाँ पर जाति ने आक्रमण कर दिया हो। ये जो सेकंड वाला पॉइंट है ना, ये थोड़ा सा माना जा सकता है कि हो सकता है किसी विदेशी लोगों ने यहाँ पर आक्रमण किया हो। इसीलिए जो वैदिक काल है ना, यहाँ के देखिए वैदिक काल के निर्माता कौन है? आर्य हैं। वैदिक काल के निर्माता किसको माना जाता है? आर्य को माना जाता है। और ये कहा जाता है कि ये जो आर्य है ना, ये भारत के ओरिजिन नहीं है, ये क्या है, भारत के बाहर से आए हैं और इन्होंने यहाँ आकर यहाँ के लोगों को, यहाँ के लोगों पर आक्रमण किया और अपना यहाँ पर राज्य स्थापित किया। ये कहा जाता है कि ये सारे के सारे लोग विदेशी थे, यहाँ आए थे। और ये जो सेकंड वाला मत है ना, क्योंकि देखो पहला वाला तो मैंने बता ही दिया आपको कि मान सकते ही नहीं है, दूसरा वाला विदेशी आक्रमण वाला मत ज्यादा माना जाता है और ये कहा जाता है कि विदेशी जाति ने यहाँ पर आक्रमण कर दिया और यहाँ की पहली वाली जो यहाँ पे लोग थे या पहली वाली जो सभ्यता थी उसको खत्म करके अपनी एक नई सभ्यता यहाँ पर विकसित की। चलिए ये मान लिया कि विदेशी थे, तो थे कहाँ से? तो भाई ये कहा जाता है कि ये मध्य एशिया से थे। कहाँ से थे? मध्य एशिया से। अब मध्य एशिया को बताने वाले कौन है? मैक्स मूलर हैं। देखो वैसे तो बेसिकली बहुत से मत आते हैं यहाँ पर, कोई आपको पोलैंड का बताएगा, कोई तिब्बत का बताएगा। जैसे अपने जो दयानंद सरस्वती हैं वो आर्य को कहाँ के बताते हैं? तिब्बत के बताते हैं। लेकिन जो मेन जो चीज मानी जाती है ना, सारे के सारे मतों में आपको सिर्फ याद रखना है मध्य एशिया वाला, क्योंकि मैक्स मूलर की थ्योरी ही ज्यादातर यहाँ पर मानी जाती है। ठीक है, तो मैक्स मूलर का ही याद रखना। अब चलो देख लेते हैं कैसे आए थे। मध्य एशिया में स्टेपी के घास के मैदान है। मध्य एशिया में स्टेपी के घास के मैदान है। अब देखो ये कहा जाता है कि लोग ये थ्योरी बनाते हैं कि लोग क्या करते थे, पहले वहां रहते थे अपने जानवरों के साथ में रहते थे। अब जब आसपास के एरिया में जानवरों का चारा या खुद का खाना खत्म हो जाता तो वहां से क्या करते थे, दूसरी जगह के लिए माइग्रेट करते थे। तो इसी तरीके से यहाँ से इन लोगों ने माइग्रेट करना स्टार्ट किया। ठीक है, तो यहाँ से दो तरीके से लोग निकले। कैसे? एक तो गए यूरोप में, और यूरोप में कहाँ गए? जर्मनी। देखिए यूरोप में जर्मनी गए थे, इसलिए जर्मनी में जो हिटलर हुआ था ना, हिटलर अपने आप को शुद्ध आर्य कहता था। ये हमेशा अपने आप को शुद्ध आर्य कहता था और दूसरे जो अनार्य होते थे ना, उन लोगों से ये नफरत करता था हिटलर। चलो दूसरा कहाँ गए? एक यूरोप गई और दूसरी शाखा गई ईरान में। अब देखिए यूरोप वाली तो यूरोप में रह गई, ईरान वाली शाखा के फिर से चार भाग हुए। देखो एक तो है मितानी साम्राज्य और दूसरा है हिट्टाइट साम्राज्य। ये मितानी साम्राज्य का टर्की में नहीं था, ये सीरिया में था। कहाँ पर है ये? सीरिया है और हिट्टानी साम्राज्य है तुर्की में, या फिर जिसको हम बोलते हैं टर्की में। ठीक है, अब देखिए बाकी के दो भी डिस्कस करेंगे, पहले इन दोनों को देखते हैं। चार बताए ना मैंने, तो पहले इन दोनों को देखते हैं। इन दोनों में लड़ाइयाँ होती थी दोनों साम्राज्य। अब देखिए साम्राज्य के बीच में आपस में लड़ाइयाँ तो ऑब्वियस सी बात है, लेकिन दोनों के बीच में मैत्री हुई। लड़ाई के बाद संधि भी तो होती है ना, लड़ लो मर लो फिर मित्रता कर लो, तो दोनों के बीच में मैत्री हुई। इस मैत्री से संबंधित एक क्वेश्चन है जो एग्जाम में आता है। क्या क्वेश्चन है? देखिए इस मैत्री हुई और इस मैत्री के चार देवता गवाह बने। अपने भारत के चार देवता, अपने भारतीय देवता है, चार देवता गवाह बने हैं। कौन कौन से? इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। ठीक है, ये चार देवता यहाँ पर गवाह बने हैं और इन चारों देवताओं के बारे में उल्लेख हमें कहाँ पर मिलता है? तो उल्लेख है, एक अभिलेख है, बोगज कोई अभिलेख। और कब का है ये? 1400 बीसी का अभिलेख है। ठीक है, वैसे तो इसको खोज किया था 1907 में ह्यूगो ने, लेकिन वो ह्यूगो का क्वेश्चन नहीं आता है एग्जाम में। एग्जाम में सिर्फ क्वेश्चन यहीं से आता है कि किस अभिलेख में है और या फिर कौन से भारतीय देवताओं के नाम। तो चारों नाम याद रखना। देखो हो सकता है एग्जामिनर क्या करे, चारों में से कोई एक नाम गलत दे दे, तीन तो सही दे दे और एक नाम गलत दे दे। चारों नाम याद रखना, इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य, ये चार देवता है जो इन दोनों के मध्य में संधि के साक्ष्य बने हैं, साक्षी हैं ये। ठीक है, इस मैत्री के संधि के साक्षी हैं ये चार भारतीय देवता। चलो दो साम्राज्य हो गया। इसके बाद में देखिए एक तो था कास्टाइट साम्राज्य, ठीक है, और एक था अफगानिस्तान। एक साम्राज्य गई है, सॉरी एक शाखा गई है अफगानिस्तान की तरफ। ये जो अफगानिस्तान की तरफ शाखा गई है ना, देखिए अफगानिस्तान से ही अपने भारत की तरफ आते हैं तो सप्त सिंधु प्रदेश आता है।
और इस सप्त सिंधु प्रदेश से होते ही ये शाखा भारत में प्रवेश करी है। और कब करी है? तो 1500 बीसी में करी है। तो इस तरीके से ये जो विदेशी जाति है आर्य अपने भारत में प्रवेश करते हैं इस तरीके से। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपको कहाँ से याद रखने हैं? एक तो ये चार देवता याद रखने हैं, ठीक है। दूसरी कौन सी शाखा भारत में आई है? तो ये अफगानिस्तान वाली शाखा अपने भारत में प्रवेश की।